प्राइमरी स्कूल 20 सितंबर से शुरू होने जा रहे हैं प्राइमरी स्कूल यानि पहली किलास से लेकर पाशवी तक की स्कूल जिन में मासूम बच्चे पढ़ते हैं हाला कि इस भी स्कूल बच्चों को स्कूल बनाने से पहले पैरेंट्स की सहमती लेना होगी पैरेंट्स की सहमती जरूरी है यानि इसकूलों को ये पैरेंट्स से लिखत में लेना होगा कि वो अपने बच्चों को स्कूल भेजना चाहते हैं नहीं भेजना चाहते हैं और आज हम इसी बिश्ट करछा कर रहे हैं, पैरेंट से क्या अपने मासूमों को इसकोल भेजने के लिए तयार हैं क्योंकि अभी मध्य प्रदेश में बात करेंगे, तो कोरोना काल खत्रल कर नहीं हुआ है ऐसे तमाम सवालों का आज हम जवाब लेने के लिए निकले हैं इस समय हम देख पा रहे हैं कि इसकोलों को लेकर सबसे अधिक जो करोना काल में लड़ाई लड़ी है वो पालक महासंग ने लड़ी है और पालक महासंग के तमाम सज़त्स हमारे साथ मौझूद हैं आपका क्या तो इसकोल खोलने का आदेश निकलवाते हैं और दूसरी तरफ वो खुदी दिन भर पिरतेग मंच पर जाकर यह बोलते हैं कि अभी कोरोना काल के कुछ पैसेंट्स बढ़ रहा है वायरा है डेंगू हो रहा है एक तरफ सलाह दे रहा है कि हम कम से कम सतर्ता बढ़ते हैं और मैक्जीमम 25 परसेंट तक स्कूलों में बच्चे पहुच रहे हैं 25 परसेंट पहुची नहीं रहे हैं जबकि 50 परसेंट उपस्तिक से राज सरकार ने स्कूल खोलने का निर्देश दिया था इसी तारत हमें एक सितंबर से लेकर छड़वी से लेकर आड़वी तक के स्कूल बढ़ रहा है वाइरल का बढ़ रहा है इस तरह से अपने बच्चों को कोई भी नहीं चाहेगा कि जोखें बरे स्कूल बेजा कर कोई पहली से लेकर पांजी तक को आईएस और आईपिएस बना जा रहा है तो राज सरकार की जो दोहरी नीतियां चल रहे हैं सिर्फ और सिर मद्यप्रदेश के निजी इस्कूलों ने एक तरफ राज सरकार पर दवाव बना रहा है और राज सरकार दो तरफ से चल रह प्रदेश का विकास नहीं हो सकता तो सिक्षा पर सिक्षा विभाग और मानिये मंत्री जी को बड़े बिसेस रूप से निड्ने लेना चाहिए अभी भावक को परकार कहां सिक्षा दे रहे हैं आज इसकूलों की हालत खराब हैं आज बच्चे कोरोना पैसेंट आज आदेस न बच्चस तो राज सरकार एंसे नी न क्यों ले रही है राज सरकार अभी भावक को मध्यप्रदेश के समस्त समचार पत्रों में निकाले और ये घोषना करें के अभी भावकों के सुजाब क्या आएं पता ही नहीं चलता हुए आप क्या करेंगे अब सरकार ने तो हैसा निकाल दिया है बहुत लंबे प्लानिंग से काम नहीं हो रहा है बस कुछ भी जैसे बात करते हैं कि उसका निदान क्या होगा बच्चों की सिख्छा के छेतर में बच्चों को आगे बढ़ेंगे बच्चे लेकिन उस पर कोई काम हो नहीं रहा है बजमीन इस्तिर पर कोई काम नहीं हो रहा है सिर्फ बस गोष्णा कर दी आती है अभी इसको कैसे देखते हैं आपकी प्राइमरी स्कुल खोल दैना आपकी कहीं से उचित नहीं मानता मैं चोटे बच्चों के पांच पी क्लास तर के लिए तो बिल्कुल उचित नहीं मानता अभी मैं क्योंकि वाइरल जो अभी डेंगु चिकन कुनिया मलेरिया इस सब चीजें जो आ रही है यह कहीं से उचित नहीं है यह आने वाले समय में बच्चों के लिए बच्चों के पेरेंट्स के लिए बहुत दवावल इस्तिति ह कि वह मतलब किस प्रकार से उसको मेंटेन करें अपने बच्चों किस तरह से मेंटेन करें देखिए परेंट्स और भी महां पर मौझूद हैं क्या हाल है आपका मैम है ठीक है प्राइमरी स्कुल खोल दिये हैं आपकी नॉलेज में होगा हां पता चलाए ना फीस साजिक से ख से प्रेशर अब बनाया नहीं है फिर पता चलेगा हां वैसे ही करेंगे एक रास्ता जरूर साफ होगा इसकुल हम तो पन कर दिये हैं आपको अब पूरी देना हो गया बच्चे को भेजा नहीं वेजाए अब सिच्वेशन पर डिपेंड करता है आगे जाके जो भी होता है तो फिर करना ही पड़ेगा स्कूल वाले तो फोर्स तो करेंगे ही बट अब देखते हैं क्या होता है तीसरी लाहर आने पर डिपेंड करता है जितने केस हो रहे हैं उस पर डिपेंड करता है अब यह मतलब वेट एंड वाच की इस्टिदी में आप विलकुल वेट एंड अप्लाइन जुरू कर दिया है अनलाइन बन कर दिया और लाइन शुरू होना चाहिए अब इसा लग रहा है कि जो कवेट की गाइड लाइन है छोटे बच्चे पालन नहीं कर पाएंगे कोई कारण ऐसा है कि नहीं कर पाएंगे नहीं कर पाएंगे और इतना देहान दखेगा कॉन टीचर जहान लगते इतना कि मास्क पहना नहीं पहना है तो डिपेंड करता है उनकी कंडिशन पर तो नहीं पहजना चाहिए जहां तक है नहीं बहुत देखिए कुछ पैरंट्स ऐसे हैं आपको क्या लग रहा है छोटे बड़े बच्चों की इसकूल होल देना ऐसा कि उवहारा रहा है कि बड़े बच्चों की स्कूल जा सकते हैं छोटे बच्चे नहीं जा सकते आप क्या मानते इसकी बारी किया में पता नहीं सरकार या शंगलधन जो है वो क्या समीच है किस इसाब से देख रहे हैं कि करोना बड़े बच्चों को एक नहीं करेगा चोटे बच्चों को करेगा करोना करोना वाइरस से वह यूमन बॉडी पाटेक करता है जो वेक्सिनेटेट नहीं है चात प्रतिशत उनको वह और मेरा इसा मानना है कि जब तक बच्चा बच्चा वेक्सिनेटेट नहीं हो जाता तब तक किसी भी प्रकार से किसी भी शिक्षा सहस्थान को सरकार ने खुलना नहीं चाहिए अब 20 सितंबर से प्राइमरी स्कूल यानि पहली क्लासा बच्चा है बो भी स्कूल जाएगा कि जब बड़े बच्चों के लिए जो करोना की गाइडलाइन से उनको फॉलो करना मुश्किल है मुंबई की घटना में बता रही है तो यह प्राइमरी के बच्चे कैसे पांच मीटर का डिस्टेंस है सेनेटाइजर मास्क यह कैसे मेंटेंड करेंगे यह समझ में नहीं पाने फीज़ा पूरी दीजिए बिल्कुल बिल्कुल वही विद्देश है कि स्कूल एक बार खुल लाता है तो पैरेंट्स के उपर आ जाता है कि स्कूल आप भेजना चाहें बेजिए सरकार के क्या फायदा है सरकार का जितना शिक्षा इसमें सीधे भोलने की बात जाए सब्सकार काधा.. वह विद्धा को पासे है कि स्कूल गहुजसे अगर आप प्रफल से बड़े बले स्कूल पकड़ेंगे फायर पहले किसी राज्नेता है, जुड़े हैं कि राजनेता के बुदू है ऐसा लगता है आपका क्या हाल है बढ़ी है शेफ सर्मा जी जी छोटे बच्चे अब स्कूल जाएंगे सरकार के और से अरी जंडी है जी जाना नीच ही है मेरे इसाब से क्योंकि जो छोटे बच्चे रहते हैं उनमें समझदार ही नहीं है ती दूरी-दूरी बनाने के लिए दूसरे को मिलने के लिए तो बच्चे पास में बैठेंगे उठेंगे खाना पीना उनका सिस्टम खराब उज्जे ब्यक्तिगत अगर काओ तो पार्टी को बीजेपी पार्टी सरकार है सासन को मालूम ने क्या पीछे से कुछ पैकेज दे रहा है इसकूल वाले क्या कर रहा सासन की राजनीती क्या चल नहीं इस पर बच्चों के लिए पिछले साल भी विगाड़ दिया इस साल भी विगाड़ दिया क्योंकि जैनका पूरा वोई पैकेज रहता फीस का अभी एक दिन बच्चा जाएगा लाई ये फीस लाई ये फीस मार्सीट नहीं दे रहा है जे कि आम पब्लिक है जिसके बच्चे कोई बच्चे नों के फेवर में कोई सासन प्रसासन कोई कदम नहीं उठा रहा है किसी विरुकार का हम लोग इतने दुरौं से संगर्स कर रहे हैं बताई आप पूरे यहां तो होनी ना पूरा राष्टी लेवल पर हम लोग संगर्स कर कोई फाइदा नहीं कोई सासन सुनता ही नहीं बस अपने वासन देते रहते वासनों से कुछ होता है क्या बताइए आप पंडिया जी आप तो इस्कूलों का जो है मामला लगातार उठाते आएं सरकार को अब अभी क्या पालक महासंग का सजीशन क्या है स्कूल खोल देने चा अमेरिका में देखिए लंदन में देखिए फ्रांस में देखिए जर्मनी में देखिए जहाँ सब्कुस सुइधायं उन जगओं पर भी सुएधा देने के लेकिन क्या हुआ कि जब बीच में जब जो मामला इन लोग ने सरकार ने और प्राइवेट स्कूलों के बीच में जो भी समझोता हुआ हो इसमें हम जाना नहीं चालते लेकिन एक बात बुल्कुल साफ है कि यह पूरा का पूरा खेल फीस का है लेकिन एक बात मैं यहां बता कि कली हमानी हाई कोट ने अपने आदेश में कहा है कि हमारी पुरानी व्योस्ता सिर्फ ट्यूशन फीस वाई जाई रहेगी उसमें आप ट्यूशन पीस के अलावा कोई भी फीस नहीं लेकिन इसकोलों ने तो फॉन लगाना शुरू कर दिये हैं मैसेज भेजना शुरू कर अप लोगों ने क्या है आप बचे को भेजेंगी सकोब बच्चों को भेजना होचना नहीं है आप मतने बच्चे लिए नहीं जाता है तो बच्चे किétait दियं यह नहीं एक ही जगे बच्चा बातरूं के लिए टॉलेट बगर जाएगा बस एक ही सीट पर पांच गंटे कोई बैठ सकता है कि आप बताइए पॉसिबल है आप बैठ सकते हैं तो यह यह चीजें भी देखनी पड़ेंगे दूसरी चीजे डेंगू फोल रहा है चिकन गुनिया फैल अभी एगर दो महीन तीन महीने अगर वाच कर लेंगे कोरोन नहीं है उसते समय नहीं खेले नहीं खोलने तो कोई दिकत नहीं है ओनलाइन क्लासेश चली रही हैं फीस पेरेंट्स देगि रहें ना स्कूल वाले ना सरकार ना हाई कोड का आदेश मान रहे हैं ना मानने करके लिए फीज के मुद्द्ध को अगर एक तरह भटा भी दे तो स्वास्त को तो देखो सर बच्चे कौन जिम्मेदारी लेगा अगर एक बच्चे को हो गया मेरे खालते तो को यह भी बोलना चाहिए कि पेरेंट्स की सहमेथी के अलाबा अगर बच्चे को स्कूल में कुछ सब्सक्राइब कर सके यह होना चाहिए यह यह स्कूल सी वह तो फॉर्म आना शुरू कर दिए कि आप सहमती रहे हैं मेरे बच्चे को अगर कुछ हो गया तो तो मतलब मेरी जिम्मेदारी हो तो जैसे डॉक्टर फॉर्म बरवा लेते हैं आप मतलब बच्चा मेरा गया फिर यह चीज़ गलत है अगर सरकार मान रही कि करोना नहीं है सरकार मान रही करोना नहीं जिसके करणे सभी सिक्ष्टा सब्सक्राइब तो पिस सामयती पत्र लेने के आवशक्ता क्यों प्रेश्ट नंबर एक दूसरा जैसा कि बोल रहे हैं तूशन फीस ले रहे हैं सर आप पि तूशन फीस 36,000 कर देगी बागी सब को 0-0 कर देगा कोल मिला के अभिवावकों को मूर्क बनाने का थाम चाहसन और स्कूल प्रशासन द्वरा किया जारा एक यह दो हजार रुपे के लिए जिसमां स्पोर्ट्स फीस है ना एक्टिविटी फीस कंप्यूटर फीस स्मार्ट फीस 2,000 पर मान लीजिए मैग्सिमां अच्छे स्कूलों में उसके लिए आप हमारे बच्चों को दाओं पर लगा रहे हैं यह तो गलत है यह तो कहीं से उच्छेत नहीं है आप फीस लो ना हमसे टूशन फीस लो आप ऑनलाइन क्लास दो आप बहुत करती हैं यह तो रहें उसके बाद ही बच्चा नाइंत के बाद ही बच्चा टूशन लेता है लेकिन आप तो बीस सितंबर ओपन हो रहे हैं यह सोची समझी एक्चुली यह अभिवाव हैं सोची समझी राजनीती हो रही है कैसे स्कूल की टीचर स्कूल की जो जो ऑनर है जो डाइरेक्टर है और सरकार के सारे मेली बच्चे जाते हैं स्कूल में कोई बढ़ा ही नहीं होती है और बच्चे जा रहे हैं अभी भी भी उनको पैसे चाहिए सब्सक्राइब करता है जो अलोग अलोग सप्रेशन होता था अब उन्हें ने सारे चीज को एक टूशन भी कर दी कि हमारे एकी बाद भाई सारे पुछ बच्चे भी है क्या नाल विटा आपका तनिश्क्राव कौन से क्लास में आप मैं मैं मिडिल आपके स्कुल तो खुल अब हमारे पैरेंट्स स्कुल में जाके कुछ परमीशन देंगे न उन्हें तब ही जा पाएंगे हम तो क्या अभी पैरेंट्स रेडी नहीं है नहीं वो बाईरल भी चल रहा है अभी इसलिए तो फिर दर लगता इसकुल नहीं लगता है विस हम भी चाह रहे है कि खुलना नहीं जा रहे हैं अच्छा ओनलाइन पड़ाई है कोई समस्थ्या है इसमें नहीं कोई दिक्कत नहीं आती है तो अब ओनलाइन में दिक्कत आती है थोड़ी है विटा आपका क्या नाम है अब तो आपकी स्कुल ओपन हो रहा है जाओगे अभी तो नहीं जाएंगे क्ल से चले जाएंगे क्यों नहीं जाएंगे अभी मेरी नहीं खुली है अच्छा अभी नहीं जाएंगे अभी खुले नहीं है अच्छा यदि इसकुल खुल जाएंगे जाएंगे कोई डर तो नहीं है कोई बगए बगेरा पैरेंट्स रेडी हैं आपके नहीं पता आपका मन कर रहा है जाने का क्यों कर रहा है मन जाने का अच्छा लगता जाकर अब बच्चे बड़े भोले होते हैं आपका क्या कहना है कि आप बार बार तर्क दे रहे हैं कि छोटे बच्चों को नहीं बोला ना चाहिए चोटों को अठारा साल के उपर आज मध्य प्रदेश्व या हिंदुस्तान बैक्सीन की विवस्ता हो रही है और बैक्सीन लगती भी जा रहा है लेकिन आज हमारे जो छोटे बच्चे होते हैं तीन साल से लेकर और आज जो सात-ाथ साल के बच्चे जब होते हैं इन बच्चों के लिए कोई बैक्सीन की विवस्ता नहीं है इसलिए अभी कही ना कहीं जाकर यह माननी है मैं नगरी प्रिसासन मंत्री महोदय जो आदर्नी भूपेंद भाई साब ने भी चीज कहा ता कि जब हम डेड़ दो साल से रुके हुए हैं तो कहीं ना कहीं हम लोग अभी थोड़ा सा महीने दो महीने छोटे बच्चों के लिए वाच करें इसके बाद इसकूल के लि पर जो भरतम तरीके से फीस लूटी जा रही है और मध्य प्रदेश का सिख्चा विवाग इतना मौन है कुमकरन की तरह सुप्रीम कोट की गाड़लाइन हो चाहे उचने आलई की गाड़लाइन हो चाहे राज सरकार की गाड़लाइन हो लेकिन कहीं से कहीं तक अभी तक आज दो कई चाहे रहे अब देखेए सभी कैंब बच्चे होते है को दो रह थी चल रहा है और और किसी भी बच्चे की तवियत खराब होती है और कुछ होता था तो बोलके नहीं आएगा कि हम कुछ हो जाएगा तो मेरा तो सі बैतिकत भी मानना है मैं हम अपने बच्चों सो न सबसे पहले राज सरकार पर दवाब जो बना हुआ निजी स्कूलों स्रेफ फीस की उगाई चल रही है इसके लगा कोई भी पड़ाई नहीं हो रही है देखिए हम तमाम पेड़ेंट्स से बात कर रहे हैं कुछ और पेड़ेंट्स भी हाँ पर मौजूद हैं फिर तो यह बात नहीं है कि स्कूल ना खुलिया जाए स्कूल बिल्कुल खुलिए पर यह कॉंसेंट्स पेपर की बात हो रहा कि आप सहमत दे दीजिए कि हमारा बच्चे को हम लेकर कहीं फेग दें नदियों फेग दें अप्रेशन कर लें कुछ भी कर लें हम कह रहें देटीज प्रब्लेम प्रब्लेम नहीं कि स्कूल खोलना कि स्कूल खुलने इंवर्मेंट में बच्चे जाना चाहते हैं हम ना चाहते हैं पर आप उसको सुरच्छे देने चाहिए बच्चों कुसरच्छ पुरह किजिए और अभी जैसे एक सल देर सल आपना पढ़ा है नहीं फीसकी बात आती है सब्सक्राइब कहना है कि आप और भी आप कुछ बच्चों का जो फिस माप करवा दीजिए और स्कूल खोलिए स्कूल पुरा सुरच्छत्म को खोल करके स्कूल के स्कूल का हम विरद ने के स्कूल को भी तक अ बच्च औरकल तक दो ग morphine की स्कूल शॉड़ीं है और स्कूल में बच्चे गए थी नियों उनलायन दमारे पळिस माता बिखाए अभी आपके बच्छों के लिए स्कूल से कोई कॉल आया है आए ना मेसेज आया है यह आफ लाइन क्लास बंद कर रहा है टेस्ट अब जो लेंगे अब जो टेस्ट होने वाला है वह आफ लाइन होगा तो बच्छों को जाना तो पड़ेगा इसकूल फीस वाली कोई बात पर ना इसकूलों में विजट करने जाते हैं ना कुछ कहते हैं पेरेंट्स होने कई मेरे पास ऐसे एक्जामपल थे कि जो पेरेंट्स डियो सापके हैं यह दर उदर मंत्री जी कि अभी आपने बच्छे को अपनी जिम्मेदारी पर भेजें आपके पास कॉल आया बिल्कुल आ आया और जो एक प्रोफार्मा दे रहे हैं कि इसमें आप ऐसे ऐसे भरके बेजिए मुझे यह समझ में नहीं आ रहा है कि मैं बच्चे को स्कूल बेज रहा हूं या भारत पाकिस्तान बोड़र पर या किसी ऑप्रेशन थेटर में कि मैंने अंदर क्वेज दिया अब बच्क मावाब से बड़ा तो वो हमसे भी बड़े हैं तो उन्हें तो यह कहना चीए कि आप अपने बच्चे भेजो यह बच्चे हमारे हैं यह हमारी जिम्मेदारी है इनको अंदर 6 घंटे कैसे इन सारी चीज़ों का पालन कराना है अब आप यह बोच्चों कि हम अगर भेज दे बच्चे को अपनी जिम्मेदारी पर बुलाईए यह हमारा बच्चा है यह हमारी जिम्मेदारी बनती है कि इसको कैसे सुरक्षित रखें इसको पढ़ाने की जिम्मेदारी हमारी है हम छोड़ेंगे लेके आएंगे उस जगे तो हम बच्चा सकते हैं लेकिन अंदर का क्या पबजय कुछ रहे आप ज़आशनी हैं, आप ये ऊसके माता हैं, आप ये पेता हैं, आप ये गुरू हैं और आप ये हमान की दर्शाह दिया गया तो भगवान अगर हाथा झाल ले तो कैसे संब्धक हो है हाई कोट जाने की तैयारी कर रहा है कैमरमेंद खेंचन के साथ राकेश चेतर वेदी निवस्ट टॉन्टिफोर पोपार म愛ला कर भार्य तैयारी कर बना किर भारे BY आदिना की त dingen ne तो खाँरता है कहा जर खाँर में वेवस्ट स्फ सुच्श कर राकेश थीश जाने कोई रहा है कि उन्हां प्कlish कर एक दो से म।ो अवस्वस्ट और रिश्टिषित झाल झाल